तैयारी आपने तगड़ी कर ली है, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन परीक्षा नज़दीक आ रही है, रिवीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो टॉपिक आपने पढ़ा है, जिन टॉपिक को आपने गहन अध्ययन किया है, उनका रिवीजन करना काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। रिवीजन से होगा ये कि जिन चीज़ों पर अभी आपकी पकड़ मजबूत नहीं है वो चीज़ों पर पकड़ मजबूत हो जाएगी और वही प्रश्न आपको परीक्षा में आसान लगने लगेगा। नमस्ते दोस्तों, जीपी ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सीरीज हम कवर कर रहे थे। वीडियो में डिपार्टमेंट के पचास क्वेश्चन करते हैं और आपको एक चीज के बारे में बार बार बताते हैं कि आपको यदि मैथ का सोल्यूशन चाहिए, रीजनिंग के सोल्यूशन चाहिए, इसके अलावा जीके का सोल्यूशन चाहिए, वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा, साथ में आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। तो आपको हमारे पेड क्लास में आना पड़ेगा। नंबर मैं एक बार फिर लिख देता हूं, नंबर है seven six one zero six eight five six nine zero. अब पेड क्लासेस में अस्सी से ज्यादा सेट का पेपर तो आपको मिलेगा ही, इसके अलावा बहुत सारी चीजें हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, जैसे डिटेल मटेरियल, जैसे टॉपिक वाइज एम सी क्यू। उसी पेड क्लास में आपको मॉक टेस्ट मिल जाएगा, जिससे आप अपनी आकलन कर सकते हैं कि आपका जो क्षमता है वो अभी कितना तक हुआ है, ठीक है, कितने नंबर आप गेन कर पा रहे हैं। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस टेस्ट मिल जाएगा। डिपार्टमेंट के जो पचास क्वेश्चन करते हैं काफी इंपॉर्टेंट है, हर एक साल बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी अस्सी सेट से ज्यादा पेपर है उसको सॉल्व करना काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हिमाचल प्रदेश सर्किल दो हज़ार बीस का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आपका हिमाचल प्रदेश सर्किल में पूछा था कि भारत किस वर्ष एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन का मेंबर बना था। यह क्वेश्चन पहले भी आया है, हमने दो हज़ार बाईस के पेपर किए, दो हज़ार इक्कीस का मैंने बताया कि ऑलरेडी यूट्यूब पे प्लेलिस्ट में जाके पड़ा हुआ है तो उसको किए, दो हज़ार तेईस का हमने लाइव कर लिया है और दो हज़ार इक्कीस बाईस तेईस में क्वेश्चन कई बार देखने को मिला। नाइनटीन सेवेंटी थ्री इसका जवाब हो जाएगा कि नाइनटीन सेवेंटी थ्री उन्नीस सौ तिहत्तर में Bharat Asian Pacific postal union का सदस्य बना था और इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी वन को हुई थी। इसका जवाब सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे। क्वेश्चन पूछा है कि बल्क बैग का अधिकतम वजन क्या होगा इंटरनेशनल मेल प्रोडक्ट में। ध्यान रखने वाली बात है, कभी आपसे बल्क बैग का अधिकतम पूछेगा तो आप तीस केजी लगाइएगा, कभी आपसे न्यूनतम पूछेगा तो आप पांच केजी लगाइएगा। बल्क बैग में मुद्रित कागज भेजे जाते हैं, ये जानकारी भी आपको होना जरूरी हो जाता है। इसका अधिकतम पूछा था इसीलिए इसका जवाब बी करेक्ट हो जाएगा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है थ्री नंबर का, रजिस्टर्ड आर्टिकल है, रजिस्टर्ड नहीं है, इंटरनेशनल रजिस्टर्ड आर्टिकल है। पूछा ये है कि भाई साहब नुकसान होता है तो मुआवजा के लिए जो सीमा है वो कितना है, पंद्रह एस डी आर, बीस एस डी आर, पच्चीस एस डी आर, तीस एस डी आर। जवाब जो करेक्ट होगा वो तीस एस डी आर होगा। कभी आपसे एस डी आर के बारे में पूछे तो ध्यान रखिएगा स्पेशल ड्राइंग राइट इसको बोलते हैं, एक प्रकार का ये करेंसी है। अधिकतम तीस एस डी आर मतलब डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। चार नंबर का क्वेश्चन था और चार नंबर के क्वेश्चन में आपसे बोला था कि which of the following correct respect correspond address to personnel Indian armed force service outside India, कि भारत के बाहर सेवारत भारतीय सशस्त्र बलों के कर्मियों को संबोधित कोई लेटर है, उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा जो है सही विकल्प है। पहला दिया है कि जब भी कोई आर्टिकल भारतीय सेना को संबोधित करेगा तो छप्पन ए पी ओ, और अगर जल सेना को संबोधित करेगा तो फील्ड मेल ऑफिस बंबई ऐसे आर्टिकल डील करता है। बिल्कुल सही बात है। इन सभी आर्टिकल को इनलैंड आर्टिकल के रूप में माना जाता है, तो दूसरा बात भी सही है। तीसरा हमें बताया था कि इस आर्टिकल पर पोस्टेज से छूट नहीं दी गई है, यह भी बात सही है। एक दो तीन ये तीनों जो ऑप्शन दिए हैं ये तीनों बिल्कुल सही है। किसके संबंध में? अगर आर्टिकल इंडियन एयरफोर्स को, इंडियन आर्म फोर्स को संबोधित होता है जो भारत की सीमा के बाहर हमें सर्विस दे रहे हैं, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, और अगर क्वेश्चन अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो बनाने में काफी ऊर्जा लगता है, काफी मेहनत लगता है, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाने का हमें प्रोत्साहन मिलता है, और इस वीडियो के पीछे, पी डी एफ के पीछे पूरी टीम होती है, तो उसके लिए आपका एक लाइक जरूर बनता है। अगर आपको पसंद नहीं आ रहा तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन फिफ्थ नंबर का है कि वह अवधि जिसके भीतर खोए हुए रजिस्टर आर्टिकल बाद में वसूली पर विदेशी पंजीकृत पत्र की डिलीवरी लेने के लिए विकल्प का प्रयोग कर सकता है, कि इतने समय के भीतर जो है आर्टिकल डिलीवरी किया जा सकता है। अगर आर्टिकल लॉस्ट हो गया, बाद में वो मिल गया, वही कंडीशन के बारे में आपसे पूछा है, तो ध्यान रखिएगा ये समय सीमा तीन महीना है, तीन महीने के अंदर ये विकल्प ऑप्शन में ले सकता है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पे है। फॉरेन रजिस्टर्ड लेटर है, पूछा है कि बताइए मैक्सिमम वेट कितना होगा। सरल क्वेश्चन है, टू के जी इसका जवाब करेक्ट हो जाएगा। मुझे कमेंट में ये बताइएगा कि भाई साहब फॉरेन रजिस्टर्ड लेटर है, अधिकतम रोल फॉर्म में, विदाउट रोल फॉर्म में उसका वजन कितना होता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। परीक्षा नजदीक है, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में एक चीज बोला रिवीजन तगड़ा करिए। रिवीजन करने से जो चीजें आपने पढ़ रखी है उन चीजों पर आपकी पकड़ और ज्यादा मजबूत होगी। परीक्षा देने जब जाएंगे तो क्वेश्चन आपको दिखेगा, आप उसको कर जाएंगे। ऐसा ही होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपकी स्क्रीन पर, अंतरराष्ट्रीय रिप्लाई कूपन, जिसे हम I R C भी बोलते हैं, किसी भी व्यक्ति को एक समय में इससे अधिक नहीं सेल किए जाएंगे। नियम है भाई साहब इंटरनेशनल रिप्लाई कूपन, मैं इसे I R C बोलता हूं, और एक व्यक्ति को एक समय में दस से ज्यादा I R C provide नहीं किया जाएगा। हमें बी ऑप्शन में दिया है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यू पी यू का मतलब पूछा है, एक मिनट का टाइम यहां पर वेस्ट नहीं करूंगा, बार बार क्वेश्चन आता है, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन इसका जवाब करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसमें पूछा है एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? बैंकॉक सही इसका जवाब हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पुराना वाला पूछ ले तो मनीला बताइएगा कि जब इसकी स्थापना की गई थी तो इसका हेडक्वार्टर मनीला बनाया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा है एच डी एम एस क्या होता है, जो कि सी एस आई से संबंध रखता है। एस से मतलब होता है हेल्प और डी से मतलब होता है डेस्क, एम से होता है मैनेजमेंट और एस से होता है system. Help desk management system, इसे हम हिंदी में बोलते हैं हेल्प डेस्क प्रबंधन प्रणाली। कहां पे दिया है? सी में दिया है। सी को टिक करेंगे और आगे चलेंगे। अगला क्वेश्चन इलेवन नंबर का क्वेश्चन है, system integrator computerising postal life assurance की डाक जीवन बीमा को कंप्यूटरीकृत करने के लिए कौन सा सिस्टम इंटीग्रेटर प्रयोग किया गया था? Option A C S I, R S I, F S I या नन ऑफ the above. याद रखिएगा कि एफ एस आई के तहत चाहे वो कोर बैंकिंग का काम हो चाहे कोर इंश्योरेंस का काम हो, ये दोनों काम एफ एस आई के तहत डील किए जाते थे। एफ एस आई का जो वेंडर था वन पॉइंट जीरो में वो था इन्फोसिस। इसका जो ऑप्शन सी करेक्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, परीक्षा में फिर से आ सकता है। अगला क्वेश्चन दर्पण का फुल फॉर्म पूछा था, नहीं बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, आपके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा। तेरह नंबर का क्वेश्चन है एफ टी पी के बारे में पूछा है, बेसिक टर्मिनोलॉजी से क्वेश्चन पूछा, जित, जितने भी टर्मिनोलॉजी हैं उनको याद करना है क्योंकि बार बार चार से पांच, तीन से चार क्वेश्चन निश्चित तौर पर पूछे जाते हैं। एफ से मतलब होता है फाइल और टी से मतलब होता है ट्रांसफर और पी से मतलब होता है प्रोटोकॉल, जिसको हम बोल सकते हैं फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ध्यान रखिएगा बी ऑप्शन इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। बाकी जो भी और बेसिक टर्मिनोलॉजी है उसको भी याद याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन फिनेकल मेनू से पूछ लिया, पूछा यह है कि आपको फिनेकल का यूडी करना है, एंड ऑफ डे करना है, किस मेनू का प्रयोग करेंगे। देखिए फिनेकल के मेनू बहुत सारे हैं, लेकिन जो कॉमन यूज में आते हैं, जो इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको आपको याद करना पड़ेगा। जैसे H F I N R P T से आप रिपोर्ट निकाल सकते हैं, H I S C O D से आप उसको ई ओ डी कर सकते हैं, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। एच पी बी पी से आप पासबुक प्रिंट कर सकते हैं।
इसी प्रकार के कुछ कॉमन उपयोग में आने वाले मेन्यूज है, उनको जरूर याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है I P V S, जिसको बोलते हैं इंडिया पोस्ट विजिबिलिटी सिस्टम। बार बार क्वेश्चन आता है भाई साहब, ये संबंध रखता है सी एस आई से, सी एस आई से संबंध रखता है। और फुल फॉर्म मैंने आपको ऑलरेडी बताया, मैंने बताया India post visibility system, option A इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ए टी एम इंट्रा ऑपरेबल कब हुआ था? इंट्रा ऑपरेबल का मतलब होता है कि डाकघर का जो ए टी एम है उसका आप किसी बैंक में उपयोग कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, कभी आपसे पूछेगा कि ए टी एम का शुरुआत कब हुआ था, तो दो हज़ार चौदह बताना है कि डाक विभाग जो है ए टी एम को दो हज़ार चौदह में ही लाकर रख दिया था। इंट्रा ऑपरेबल पूछेगा तो आपको बताना है इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह से। कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा, बताइएगा कि इंटरनेट बैंकिंग और इसके अलावा मोबाइल बैंकिंग की शुरुआत डाक विभाग ने किस तारीख से की थी। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा है कि इंडिया पोस्ट प्रोजेक्ट में सिंगल नेटवर्क के जरिए कनेक्टिविटी डाटा सेंटर से कनेक्शन को क्या कहा जाता है। कुल मिला के हम कहें कि डाकघर जो नेटवर्क यूज करता है वो किस प्रकार का नेटवर्क होता है, जिसे हम वाइड एरिया नेटवर्क बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। इसका उपयोग क्या होता है कि दस पचास कंप्यूटर में आपको कनेक्टिविटी देनी है तो इसका उपयोग करके आप कर सकते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन भी बहुत सरल क्वेश्चन है। मैंने आपको बताया था कि डिफरेंट सेगमेंट है I T modernisation project दो हज़ार बारह में, उसमें से एक सेगमेंट था एम ओ एच का। एम ओ एच का पर्पस क्या था कि भाई जो डाकघर के डाकिया हैं, जो मेल स्टाफ है, उनको हैंडहेल्ड डिवाइस और बाकी जो आवश्यक हार्डवेयर है उसकी आपूर्ति की जानी। तो इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर का। सरल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आपसे उन्नीस नंबर का पूछा है, बोला है प्राइमरी डाटा सेंटर जो कि नवी मुंबई में है, मैंने आपको बता दिया कब से ये कार्य कर रहा है। कुछ ऑप्शन दिए हैं, डायरेक्टली मैं आपको बताऊंगा कि भाई साहब प्राइमरी डाटा सेंटर जो है वो नवी मुंबई में तीन अप्रैल दो हज़ार तेरह से काम कर रहा है। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था, डी ऑप्शन इसका करेक्ट था, इसी वजह से इस क्वेश्चन को हमने जल्दी सॉल्व कर लिया है। वन लाइनर क्वेश्चन था। ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, चूज the incorrect option, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। ऐसा क्वेश्चन आएगा थोड़ा समय दे के लगाना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में आपका थ्योरी को जज किया जाएगा कि भाई आपने डाकघर का थ्योरी अच्छे से पढ़ा या नहीं पढ़ा। विकल्प को देखते हैं, पोस्टल ए टी एम का प्रयोग करके दैनिक नकद निकासी की सीमा दस हजार रुपए है। क्या डेली आप दस हजार निकाल सकते हैं? ये बात बिल्कुल गलत हो जाएगा। पहला जो बात है वो गलत हो गया है, क्योंकि एक दिन में आप पच्चीस हजार का निकासी कर सकते हैं। अगर आपसे यही पूछता कि पर ट्रांजैक्शन दस हजार की सीमा है तो ये कथन गलत हो जाती। आपको बोला है कि डेली निकासी सीमा दस हजार है, इसीलिए गलत। तो एक गलत। दूसरा देखते हैं, एन एस सी एट जो है मृत्यु और जब्ती के मामले में समय पूर्व नकदीकरण की अनुमति नहीं है। कि यदि किसी भी कारण से जो अकाउंट होल्डर है उसका डेथ हो गया है, उस कंडीशन में बोला है कि पी एम सी अलाउड नहीं होगा। ये बात हमारा गलत हो जाएगा। एक गलत, दो गलत। तीसरा को देखते हैं, बोला एम I S खाता खोलना है तो एक हजार का जरूरत न्यूनतम पड़ेगा, ये बात हमारा सही हो गया। देखिए एक बात आप दिमाग में रखिएगा कि हमें ढूंढना गलत था, एक गलत मिला, दो गलत मिला, तीसरा हमको सही मिला, इसलिए हमारे ये विकल्प में नहीं आएगा। चौथा बोला है कि P M S B Y, जिसे हम बोलते हैं प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में जो वार्षिक प्रीमियम है वो तीन सौ तीस है, ये भी बात गलत हो जाएगा। वर्तमान में प्रीमियम बीस रुपए का है। एक गलत, दो गलत, चार गलत। देखते हैं, एक गलत, दो गलत, चार गलत कहां दिया है? बी में दिया है। बी को टिक करेंगे, अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, चूज the correct option. फिर से चार विकल्प दिए हैं और चार विकल्प में से आपको बताना है सही कौन सा है। पहला विकल्प दिया है I F S money order operational with La Poste group France and U A E, के इंटरनेशनल फाइनेंशियल की जो सेवा है वो ला पोस्टे ग्रुप फ्रांस संयुक्त अरब अमीरात के साथ चालू है। बिल्कुल सही बात है भाई साहब। दूसरा बोला है आपको एक लाभार्थी जो होता है I F S के तहत एक कैलेंडर बस में तीस ट्रांजैक्शन कर सकता है, ये भी बात सही है भाई साहब। अगला देखिएगा कि I P B खाते में जमा करने के लिए P P F, Sukanya Samriddhi, recurring deposit खाते, डाकघर की जमा राशि का भुगतान किया जा सकता है। आप I P B से सुकन्या में, आर डी में, इसके अलावा पी पी एफ में पैसा जमा कर सकते हैं, ये भी सही हो गया। चौथा बोला है कि एस बी कोई खाता है जिस पर न्यूनतम जमा दस रुपया करेंगे, न्यूनतम निकासी पचास रुपया करेंगे। एक दो तीन चार, तीनों नहीं चारों बातें सही हो गई। कौन सा उत्तर? सी उत्तर करेक्ट हो गया है। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर का, discount eligible corporate customer who provide speed post business fifty thousand one से लेकर पांच लाख तक का। एक स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया था, इंडिया पोस्ट का साइट में दिया है, प्रोडक्ट एंड सर्विस का ये क्वेश्चन है। बोला था कोई भी कॉर्पोरेट कस्टमर है, ज्यादा बिजनेस इंडिया पोस्ट को दे रहा है, छूट मतलब डिस्काउंट का क्या स्ट्रक्चर होगा, मैं आपको बता देता हूं। देखिए शुरुआत यहीं से होता है, शुरुआत होता है पचास हजार से लेकर पचास हजार एक से लेकर पांच लाख तक में दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। इसका उत्तर ए करेक्ट है। अगर मैं आगे और बताऊं तो ध्यान रखिएगा पांच लाख से लेकर पच्चीस लाख तक उसको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। पच्चीस लाख से अगर वो बिजनेस देता है एक करोड़ तक तो उसको बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है। एक करोड़ से लेकर पांच करोड़ तक बिजनेस देता है उसको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है, और पांच करोड़ से एबव का बिजनेस देता है तो आपको ध्यान रखना है तीस परसेंट का बिजनेस दिया जाता है। अधिकतम जो डिस्काउंट है वो तीस परसेंट है, मिनिमम जो डिस्काउंट है वो दस परसेंट है। ये दोनों बातें भी कभी कभी परीक्षा में पूछ ली जाती हैं, इसी वजह से इसको भी ध्यान रखिएगा। तेईस नंबर का क्वेश्चन है, फिर से चार विकल्प दिया है, चार विकल्प को पढ़ना है और गलत का चयन करना है। ऐसा क्वेश्चन आएगा, फिर से बोल रहा हूं, थोड़ा समय दे के पढ़ना।
और आराम से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पहला बोला कि जो डोमेस्टिक पार्सल होता है उसकी लंबाई एक मीटर होती है। ध्यान रखिएगा, डोमेस्टिक पार्सल की लंबाई एक मीटर होती है, लंबाई परिधि संयुक्त जो होता है एक पॉइंट आठ ज़ीरो मीटर से अधिक नहीं होता। पहला बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा बात को पढ़ते हैं, दूसरा बात में देखते हैं तो जो डोमेस्टिक बुक पैकेट है उसका अधिकतम वजन पांच के जी है, डोमेस्टिक पैटर्न और सैंपल पैकेट है उसका वजन दो के जी है। दोनों बातें एक और दो सही हो गई। चलते हैं अगला, पोस्ट कार्ड का आयाम जो होता है वो एक सौ चालीस बाई नब्बे से आपका अधिक नहीं होना चाहिए। साइज को आपको फॉलो करना है, जो डायमेंशन है वो हमने आपको बता दिया है। सी ऑप्शन भी सही है, एक दो तीन सही है, मतलब ए बी सी सही है। चौथे में आपको दिया है गोल्ड कॉइन बुलियन भेज रहे हैं जिसका वैल्यू जो है एक लाख से ज्यादा है, तो आपको ध्यान रखना है कि भाई साहब उसे आप नहीं भेज सकते। गलत हो जाएगा डी, और डी हमने टिक कर दिया है। अगला क्वेश्चन आपका चौबीस नंबर का है, which the following R P L I policy does not offer a loan. कुछ आपको रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के बारे में बताया गया है और बताया है कि छांटिए इनमें से किस पॉलिसी में आप लोन की सुविधा नहीं ले सकते हैं। लोन के बारे में बात किया है तो मैं आपको दो तीन चीजें बताकर जाऊंगा, ध्यान रखिएगा। ग्राम सुमंगल पॉलिसी है, ग्राम सुमंगल को हम ए ई ए बोलते हैं, एंटीसिपेटेड एंटीसिपेटेड एंडोमेंट एश्योरेंस बोलते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। ये पॉलिसी दो टर्म में होती है, एक पंद्रह की होती है और एक बीस साल की होती है। पंद्रह में जो कस्टमर है उसका अधिकतम उम्र पैंतालीस हो सकता है, बीस में जो कस्टमर है उसका अधिकतम उम्र चालीस हो सकता है। इसका उत्तर तो ए करेक्ट होगा। ध्यान रखिएगा, सुमंगल में आपको लोन नहीं मिलेगा। सुरक्षा में आप लोन लेना चाहते हैं चार साल बाद मिलेगा, सरेंडर आप तीन साल बाद कर सकते हो। यही कंडीशन सुविधा में है, संतोष में ये कंडीशन परिवर्तन हो जाएगा। संतोष में तीन साल बाद ही लोन मिलेगा और तीन साल बाद ही इसे सरेंडर कर सकते हो। क्वेश्चन के बारे में मैंने बात बताया और क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ और बात मैंने आपको बता दिया है। आशा करता हूं क्वेश्चन आपको समझ में आया। अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, चूज the correct option, सही विकल्प का चयन करें। चार विकल्प दिए हैं, पहला विकल्प को हम रीड करते हैं कि डेफिनेट स्टाम्प का यूज जो है day to day postal mailing purpose के लिए किया जाता है। क्या बात सही है? बिल्कुल सही है। Definite stamp are use for day to day postal mailing purpose, पहला सही हो गया। दूसरा बोला है commemorative stamp are available philately bureau counter under the philately deposit account, ये भी बात सही हो गया। तीसरा देखते हैं कि माई स्टाम्प पहली बार भारत में विश्व डाक प्रदर्शनी इंडिपैक्स दो हज़ार ग्यारह के दौरान पेश किया गया था, ये भी सही है।
अगला देखते हैं कि फिलाटेली डिपॉजिट अकाउंट ओपन करना है तो दो सौ रुपया मिनिमम जरूरत पड़ेगा। एक दो तीन चार, चारों बातें सही, सी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, आगे चलेंगे। दीनदयाल स्पर्श योजना हमने बताया था आपको इसके बारे में। डाक विभाग एक स्कीम चलाता है जिसके माध्यम से टिकटों के प्रति बच्चों में बढ़ावा देना, उसी के लिए स्कॉलरशिप स्कीम चलाई जाती है। उसी के संबंध में कुछ आपको विकल्प दिए हैं, उन विकल्पों में से चार में से बताना है कौन सा गलत है। पहला दिया है कि योजना छह से लेकर दस तक के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पहला ही कथन गलत हो गया। क्या बताया था मैंने? ये बताया था कि इस स्कीम में कक्षा छह से लेकर कक्षा नौ तक के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हमें ढूंढना था गलत और गलत मिल गया है, इसी वजह से ऑप्शन ए करेक्ट है। ऑप्शन बी, ऑप्शन सी ये दोनों बातें सही हैं, केवल ऑप्शन ए गलत है। ए को टिक किया और आगे चला। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन है, minimum quantity pieces can be accepted under direct post. Direct post की एक खास बात बताऊं तो इसमें आर्टिकल बिना पता लिखा हुआ भेजा जाता है। जब भेजेंगे तो आपको एक हजार मिनिमम भेजना है, जब भेजेंगे तो ए थ्री का साइज आपको ध्यान रखना है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया है। आशा करता हूं आपको क्वेश्चन समझ में आया। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। सही विकल्प का चयन करने, वही आपको फिर से चार विकल्प दिया है। पहला विकल्प में बोला है कि डाकघरों के काउंटर पर यदि आप गंगा जल लेते हैं तो दो सौ पचास एम एल का कीमत पचास रुपए होगा। ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। डाकघरों में अगर आधार नामांकन करवाना है, एनरोलमेंट करवाना है तो आपको पचास रुपए देना है, दूसरा गलत हो गया। बिल मेल सर्विस में एक समय में जब आप पोस्ट कर रहे हैं तो कम से कम पांच हजार आर्टिकल चाहिए, ये सही हो गया। देखिए हमको सही मिला है और सही ढूंढना था, कौन सा सही है, ये वाला आपका तीन नंबर का। इसके अलावा चौथा में दिया है कि एफ टी एल और एल टी एल का मतलब होता है फुल ट्रैक लोड और लेस देन ट्रैक लोड, तो हमको सही मिला तीन नंबर का और इसके अलावा चार नंबर का। कहाँ दिया है, डी में दिया है। कौन सा उत्तर, डी उत्तर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपको पता है कोई इंटरनेशनल आर्टिकल है, आपको कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म लगाना पड़ता है। कितने प्रकार के कस्टम डिक्लेरेशन होते हैं कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। एक होता है आपका सी एन ट्वेंटी टू, एक होता है सी एन ट्वेंटी थ्री। क्या उपयोग है भाई, अगर तीन सौ एस डी आर उसका कीमत है, अरे सुनिएगा कहानी इंपॉर्टेंट है, तीन सौ एस डी आर है या तीन सौ से कम है तो उस कंडीशन में आप ट्वेंटी टू का यूज करेंगे। अगर तीन सौ से अधिक है और तीन सौ से अधिक का मतलब तीन सौ एक होता है तो आपको उपयोग करना है सी एन ट्वेंटी थ्री। हमसे पूछा था कि एबव S D R three hundred, तो आपको ध्यान रखना है कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
तीस नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, चूज the incorrect option, गलत विकल्प का चयन करिए। चार विकल्प दिया है, चारों विकल्प को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद ही इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। पहला बोला है कि जिन कार्यालय में एक से अधिक क्लर्क काम करते हैं वहां पर अधीक्षक M S eleven M D W जारी करता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। मेमोरेंडम डिस्ट्रीब्यूशन वर्क का फॉर्म नंबर होगा एम एस इलेवन, और ध्यान रखिएगा कि भाई साहब इसे जारी करता है सुपरिटेंडेंट, और कब जारी करेगा? जब कार्यालय में एक से अधिक क्लर्क काम करते हैं। तो तो पहला सही हो गया। दूसरा बोला है एम एस बारह, जिसे हम नॉमिनल रोल बोलते हैं, इसको भी मेंटेन किया जाता है डाकघर में, बी ऑप्शन भी करेक्ट हो गया। फॉर्म नंबर ध्यान रखिएगा एम डी डब्ल्यू का, और इसके अलावा M S twelve nominal roll का भी फॉर्म नंबर ध्यान रखिएगा। दोनों बातें काफी इंपॉर्टेंट है। दो बातें सही मिल गई, हमें गलत बात ढूंढना है। बोला है डाकिया और ग्राम डाकिया के लिए भी नॉमिनल रोल मेंटेन किया जाता है जहां इनकी संख्या पच्चीस से कम होती है। ये गलत हो गया। हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि नॉमिनल रोल मेंटेन किया जाता है किसके लिए? विलेज पोस्टमैन और पोस्टमैन के लिए, जहां इनकी संख्या पच्चीस से ज्यादा होती है। ये हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया और हमें ढूंढना था गलत, तो हम चलते हैं अभी आगे की तरफ। अगला है इकतीस नंबर का, इकतीस नंबर क्वेश्चन कवर करते हैं। तीस का डी भी देख लीजिएगा, डी में आपको सही कथन दिया है। यहां पर आपको ग्राम छटाई सूची का फॉर्म नंबर याद कर लेना है, एम फिफ्टी टू होता है और इसे जारी करता है अनुमंडल निरीक्षक। थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, चूज the correct option. फिर से चार विकल्प दिए हैं, चार में से आपको सही कथन का चयन करना है। चार में से तीन गलत होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक ही कहानी सही होगी, अगर उस कहानी को ढूंढना है तो आपको चारों विकल्प ध्यान से पढ़ने पड़ेंगे। पहला दिया है पत्रमेल के अपंजीकृत लेख जब जमा में जमा मामले में बंद होना चाहिए। ध्यान रखिएगा जब डिपॉजिट में है तो उसे हम लॉक करके रखेंगे। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। हमें ढूंढना था सही, तो बाकी तीन ऑप्शन को हम नहीं रीड करेंगे, आगे डायरेक्ट फॉरवर्ड होंगे। अगला क्वेश्चन है कि एच ओ से एस ओ में जो अकाउंट बैग होता है उसमें कौन सी चीज नहीं होती है। कहानी कैसी होती है कि एच ओ से कोई भी अकाउंट बैग एस ओ जा रहा है तो उस पर एस ओ स्लिप होगा और बाकी डॉक्यूमेंट हो सकते हैं, लेकिन एच ओ से एस ओ जो अकाउंट बैग जा रहा है उस पर एस ओ डेली अकाउंट नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। एस ओ दैनिक लेखा नहीं होगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो आपसे पूछा है एस बी ऑर्डर नंबर नौ दो हज़ार उन्नीस जो है वो किस चीज से संबंधित है। ध्यान रखिएगा एस बी ऑर्डर का क्या बताया मैंने, मैंने बताया एस बी ऑर्डर का कि आपको दो चीजें ध्यान रखनी है। पहली बात दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार तेईस का, और जो पेपर में आएगा उसको ध्यान रखना है। दस साल के एस बी ऑर्डर याद आप नहीं कर सकते, और कर सकते हैं तो अब याद कर लीजिएगा, इंडिया पोस्ट के साइट पर सब उपलब्ध है। एस बी ऑर्डर नौ दो हज़ार उन्नीस संबंधित था C B S, C S I, लेन देन के बीच जी एल एकीकरण के कार्यान्वयन से इसके लिए एस ओ पी जारी किया गया था। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, जहां भी जिस डाकघर में पासबुक प्रिंटर प्रदान की गई है तो मैनुअल एंट्री बंद कर दी गई। और एस बी ऑर्डर में बताया कि भाई इस एस बी ऑर्डर में बताया जा रहा है कि जब ये एस बी ऑर्डर जारी किया जा रहा है उस दिन से जिस डाकघर में पासबुक प्रिंटर उपलब्ध है वहां पर मैनुअल एंट्री की प्रविष्टि मान्य नहीं होगी। चौंतीस नंबर का उत्तर है और एस बी ऑर्डर चौदह दो हजार सत्रह में ये जानकारी हमें मेंशन की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपका पैंतीस नंबर का, बोला है जो प्रधान छटाई सहायक होता है वो डेली रिपोर्ट भेजता है। किसको भेजता है? सुपरिटेंडेंट आर एम एस को भेजता है। किसके जरिए भेजता है? रिकॉर्ड ऑफिसर के जरिए भेजता है। H S A to record officer to S R M. क्या फॉर्म नंबर है? M S eighty three. कौन सी चीजें होती हैं इसमें? जो भी अनियमितताएं देखता है, सॉर्टिंग असिस्टेंट कोई गलती करता है, वो सभी चीजें इस डेली रिपोर्ट में मेंशन की जाती हैं। और इसके अलावा बहुत सारी चीजें डेली रिपोर्ट में होती हैं। एक बात यदि मैं आपको और बता दूं तो स्पीड पोस्ट का जो मैनेजर होता है वो भी इसी फार्म का उपयोग करता है अपनी डेली रिपोर्ट बनाने के लिए। इसका उत्तर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है। ए एम पी सी के बारे में पूछा है, जहां पर छटाई की गति काफी ज्यादा होती है वहां पर ये मशीनें लगाई गई हैं। वर्तमान में दो जगह काम कर रही है, दिल्ली में, कोलकाता में, जिसको हम बोलते हैं automatic mail processing centre. B option इसका करेक्ट हो गया, स्वचालित मेल प्रसंस्करण केंद्र। Nominal roll of metal token to be kept at, metal token के नाम मात्र का रोल कहां रखा जाता है? याद रखिएगा, मेटल टोकन जारी करेगा रिकॉर्ड ऑफिसर, अपने जो भी कर्मचारी रहेंगे उन सभी को मेटल टोकन देता है। क्यों देता है? ताकि वो आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज में ला सके। कहानी क्या होती है? कहानी ये होती है कि भाई साहब मेटल टोकन रिकॉर्ड ऑफिस में रखा जाता है और इसके लिए जो नॉमिनल रोल होता है वो भी रिकॉर्ड ऑफिस में रखा जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। कभी कोई मेटल टोकन गुम गया, लॉस हो गया, इसकी सूचना आपको तुरंत ही रिकॉर्ड ऑफिस को देनी पड़ती है। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, बोला है मेल प्रणाली की दक्षता का परीक्षण करने इस संबंध में उठाए जाने वाले उपचारात्मक कदमों को विकसित करने के लिए मेल नमूना सर्वेक्षण कहां पे दिया गया है, किस नियम में दिया गया है? मेल से संबंधित नियम जैसे ऑल इंडिया मेल सर्वे, इसके अलावा लाइव मेल सर्वे, ये सभी नियम कहां पे दिए हैं? ये नियम दिए हैं वॉल्यूम सेवन एक सौ संतावन ए में। ध्यान रख लीजिएगा, नियम वाले क्वेश्चन भी एक से दो, दो से तीन पूछे जाते हैं। पंजाब और दिल्ली ने तो बहुत पूछे हैं, दस दस पूछे हैं, याद करना पड़ेगा आपको। लेकिन आपको इंपॉर्टेंट याद करना है क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है भाई, पूरे नियम याद नहीं कर सकते हो, संभव ही नहीं है। अगला क्वेश्चन उनतालीस नंबर का है और यहाँ पर पूछा है एल सी का मतलब क्या होता है।
फॉरेन का कैटेगरी में दो चीज बताया था, एक बताया था एल सी जिसके अंतर्गत लेटर कार्ड वाले आइटम, इसके अलावा ट्रेड मनी ऑर्डर भी आ जाते हैं। दूसरा होता है ए ओ। ए ओ का मतलब होता है अदर आर्टिकल। एल सी के अंतर्गत जो नहीं आएगा वो सभी चीजें ए ओ के अंतर्गत आएंगी। ए ओ में पी पी मतलब प्रिंटेड पेपर, एस पी मतलब स्मॉल पैकेट, इसके अलावा और बहुत सारी चीजें जिसमें बी एल पी ए ओ के अंतर्गत आती हैं। इसका उत्तर बी करेक्ट है, जिसे हम बोलते हैं लेटर एंड कार्ड। चालीस नंबर का क्वेश्चन है, सही विकल्प का चयन करिएगा। चार विकल्प दिए हैं, चारों को पढ़ना है और बताना है कौन सा सही है। डाक विभाग जो होता है, पहला में बोला है, ध्यान सुनिएगा, बोला है डाक विभाग जो होता है नई दिल्ली के प्रशासनिक नियंत्रण में काम करता है। क्या बात सही है? बिल्कुल सही है, एज पर गाइड ये कहानी सही हो जाएगी। सिक्किम जो है वो उत्तर पूर्वी सर्किल के अंतर्गत आता है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि सिक्किम पश्चिम बंगाल के अंतर्गत आता है और सी पी एम जी वेस्ट बंगाल इसका अधिकार क्षेत्र कवर करते हैं। एक सही था, दूसरा गलत था। तीसरा देखते हैं, मूल्यदेय लेख और मनी ऑर्डर सेना डाकघर के पते पर बुक नहीं किया जाएगा, यह सही हो जाएगा। डाकघर के तीन प्रकार हैं, यह भी सही हो जाएगा। एक, इसके अलावा तीन और चार सही है, सी ऑप्शन को करेक्ट कर देंगे और आगे चलेंगे। वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर करिएगा। स्क्रीन पर जो पी डी एफ दिख रहा है, चार साल का पी डी एफ आपको हम देंगे, उत्तर सहित देंगे। इसी के साथ आपको रीजनिंग का सोल्यूशन भी दे देंगे, मैथ का सोल्यूशन भी दे देंगे, टॉपिक वाइज एम सी क्यू दे देंगे, मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट, बहुत सारी चीजें हम आपको दे देंगे। अगर आपने अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है, आप सोच रहे हैं मैंने फॉर्म डाल दिया है, परीक्षा देने जा रहे हैं, और खास तौर से यदि आप ए कैटेगरी में आ रहे हैं तो आप निश्चित तौर पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चार साल के करके जाइएगा, समय आपका बदल सकता है। इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है, बोला है फ्रैंक के मूल्य के अनुसार अलग अलग मूल्य के अनुसार बंडल बनाए जाएंगे और डाकघर के खिड़की पर पेश किया जाएगा। उसके साथ एक विंडो डिलीवरी टिकट भी पेश किया जाएगा। भाई जिस विंडो डिलीवरी टिकट का मैं बात कर रहा हूं उसका उपयोग क्या होता है? Receipt given by post office posting frank article, कि पोस्ट ऑफिस जो है जो रसीद देता है उसको विंडो डिलीवरी टिकट बोलते हैं। ये बात हमारा गलत हो जाएगा। दूसरा बोला है फ्रैंकिंग मशीन लाइसेंसधारी के प्रतिनिधि की पहचान होती है, बिल्कुल बात सही हो जाएगा कि भाई लाइसेंसधारी के प्रतिनिधि कोई उसके आर्टिकल लेकर आ रहा है तो विंडो डिलीवरी टिकट जो है आइडेंटिफिकेशन का काम करेगा। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है कि वैल्यू पेबल आर्टिकल है जो कि पोस्ट रेस्टेंटे को संबोधित किया गया है, डाकघर में सात दिन तक रोका जाएगा। मैंने तो बताया था कि भाई साहब जो न्यस्त डाक के आर्टिकल है तीस दिन तक रोके जाते हैं, हम यहां पर मैंने बताया केवल सात दिन। देखिए न्यस्त डाक के बाकी आर्टिकल वी पी को छोड़कर, मूल्यदेय डाक लेख को छोड़कर बाकी सभी आर्टिकल तीस दिन के लिए रोके जा सकते हैं। इसका उत्तर डी करेक्ट हो गया।
अगला क्वेश्चन है, कंप्लेन करना है आपको इंडियन पोस्टल ऑर्डर से संबंधित, तो समय अवधि आपसे पूछा है, तो ध्यान रखिएगा कि जो समय अवधि होता है वो बारह महीने का होता है। याद रखने वाली बात क्या होगी कि महीने के आखिरी दिन से बारह महीने के भीतर I P O नष्ट, I P O खो गया है, उसके बारे में कंप्लेन करते हैं तो प्राथमिकता दी जाएगी। ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। चौवालीस नंबर क्वेश्चन था, बोला था choose incorrect option. Blind literature packet के बारे में बोला था कि भाई साहब ये स्पेशल टाइप का आर्टिकल होता है और इसको निम्नलिखित से छूट दी गई थी, उसमें से एक अपवाद है कि भाई साहब आपको पंजीकरण शुल्क नहीं देना पड़ेगा, आपको पावती के लिए शुल्क नहीं देना पड़ेगा, अटेस्टेड कॉपी ऑफ रिसिप्ट के लिए शुल्क नहीं देना पड़ेगा, केवल एक आपको चार्ज देना पड़ता है, वो है एयरमेल, मतलब बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन, और पैंतालीस नंबर क्वेश्चन में आपको पूछा था कि pre payment of postage without pre payment of postage R N P register newspaper post करना है, परमिशन किससे लेना पड़ेगा? सर्किल के प्रमुख से, एस पी ओ, एस एस पी ओ से, हेड ऑफ पोस्ट ऑफिस से, या फिर नन ऑफ the above. ध्यान रखने वाली बात है, अगर आप आर एन पी को विदाउट प्रीपेमेंट ऑफ पोस्टेज डालना चाहते हैं तो मुझे बताइएगा कि न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए कमेंट बॉक्स में, मैं आपको बता देता हूं कि इसके लिए परमिशन हेड ऑफ सर्किल देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, पार्सल के संबंध में गलत विकल्प का चयन करें। पहला दिया है यूआर मतलब अनरजिस्टर्ड पार्सल चार किलो होगा, विभागीय पार्सल जो होते हैं वो बीस किलो तक भेजे जाते हैं, विभागीय डाकघर में इनकी बुकिंग बीस किलो तक होती है, जो रजिस्टर्ड पार्सल होते हैं, सही हो जाएगा, एक दो सही है। अगला बोला है कि बी ओ में तैनात अपंजीकृत पार्सल का वजन दस किलो होगा, ये बात आपका गलत हो जाएगा। अपंजीकृत पार्सल जो है वो चार किलो से अधिक बुक नहीं किया जाएगा, बी ओ हो, एस ओ हो, एच ओ हो, कहीं भी हो, ऑप्शन सी गलत हो जाएगा और गलत हमें ढूंढना था। अगला जो क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, बोला है सेवा टिकट का उपयोग करने के लिए प्राधिकृत सरकारी अधिकारी द्वारा कोई आर्टिकल पोस्ट किया जा रहा है, उस पर आपको एक वर्ड लिखना है, वर्ड क्या हो जाए? The official postal article when posted by government official authorized to use service stamp, stamp must bear superscription on India government service. क्या बताया था मैंने कि कोई आर्टिकल है जो सरकारी अधिकारी यूज कर रहा है, जो कि सरकारी टिकट का उपयोग करने के लिए अधिकृत किया गया है, आपको लिखना है ऑन इंडिया गवर्नमेंट सर्विस। यदि वह सरकारी अधिकारी नहीं है लेकिन सरकारी टिकट का उपयोग करने के लिए अधिकृत किया गया है तो उसको लिखना है ऑन सर्विस। ये दोनों बातें महत्वपूर्ण हैं, इसका उत्तर ए है। अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर का है, Fee payable acknowledgement card respect insured article, कि बीमित आर्टिकल है, आपको एडी लगाना है, कितना चार्ज देना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा बीमित आर्टिकल पर एडी चार्ज फ्री में दिया जाता है। इसका उत्तर सी करेक्ट हो जाएगा। सी उत्तर करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन आपका उनचास नंबर का है। The following article prohibited through inland post. कुछ आपको विकल्प दिए हैं, बताना है कि अंतर्देशीय डाक में कौन सा निषेध का कैटेगरी में आता है। चारों विकल्प को ध्यान से रीड करना पड़ेगा। बोला है anything which sent contravention of any enactment time being enforce, कि भाई कुछ भी जो उस समय लागू किसी अधिनियम के उल्लंघन में भेजा जाता है उसको प्रोहिबिशन का कैटेगरी में रखा जाता है। बात समझ में नहीं आई? मान लीजिए हिमाचल प्रदेश सर्किल है और हिमाचल प्रदेश सर्किल की सरकार ने आर्टिकल को एक्सेप्ट करने के लिए मना किया है, उसका उल्लंघन करके आप भेज देते हैं, वो आर्टिकल एक्सेप्टेबल नहीं होगा, ये आपका निषिद्ध हो गया। दूसरा बताया है ओसमिक एसिड है, सही ढंग से पैक किया है, ये निषिद्ध की कैटेगरी में नहीं आएगा, इसे आप भेज सकते हो। ध्यान रखिएगा कोई भी शार्प इंस्ट्रूमेंट है अगर ठीक से पैक किया है, निषिद्ध की कैटेगरी में नहीं आएगा, भेज सकते हो। पहला आपका निषिद्ध था, चौथा को देख लेते हैं। अश्लील, अश्लील छपाई है, पेंटिंग है, फोटोग्राफ है, निषिद्ध की कैटेगरी में आएगा। एक और चार में जो बातें हमें बताई गई हैं वो निषेध की कैटेगरी में आएंगी। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, बोला है which the following is correct as per P O guide two. P O guide two के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सही है? पहला विकल्प देखते हैं, एरोग्राम को भारत के भीतर हवाई के द्वारा निःशुल्क पुनर्निर्देशन किया जाता है। पहला सही हो गया। ध्यान रखिएगा एरोग्राम का भारत के अंदर हवाई से फ्री में रीडायरेक्शन किया जाएगा। पोस्ट कार्ड का भी फ्री में रीडायरेक्शन किया जाएगा। इसके अलावा भारत के भीतर एयर के द्वारा पार्सल का फ्री में रीडायरेक्शन किया जाएगा, ये गलत हो गया है। चौथा बोला है भारत के भीतर लेटर का फ्री में रीडायरेक्शन किया जाएगा एज पर गाइड, ये सही हो गया है। सही ढूंढना था, एक मतलब एरोग्राम, दूसरा पोस्ट कार्ड और तीसरा लेटर, ये तीनों चीजें भारत के भीतर फ्री में रीडायरेक्ट किए जाएंगे और सर्विस दिया जाएगा एयर का। देख लेते हैं, एक, दो और इसके अलावा चार कहां दिया है, एक, दो और चार दिया है डी में, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश सर्किल ट्वेंटी ट्वेंटी के पेपर हमने सॉल्व किए हैं, डिपार्टमेंट के पचास क्वेश्चन किए हैं, जीके का आपको आंसर मिलेगा, उसका सोल्यूशन मिलेगा, वीडियो लेक्चर मिलेगा, जीके की शानदार क्लासेस चल रही हैं, मैथ का आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा, इसके अलावा उसका पीडीएफ मिलेगा, रीजनिंग का वीडियो लेक्चर और पीडीएफ मिलेगा। पेड क्लासेस में आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। नंबर मैं लिख देता हूं, नंबर लिख लीजिएगा और संपर्क कर लीजिएगा seven six one zero six eight five six nine zero पर। इस नंबर पर संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। वीडियो पसंद आया लाइक करिएगा, किसी भी क्वेश्चन में कोई दिक्कत है कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, एलडीसी एग्जाम Limited departmental competitive exam संबंधी सबसे तेज अपडेट चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।